Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 14 अप्रैल तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत हम आपको जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो एक साल तक प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs Funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन करके भी एक्सेस कर सकते हैं। कोई भी एग्ज़ाम हो, बैंकिंग, SSC, Railway या फिर स्टेट पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF कंटेंट काफ़ी यूज़फुल है। कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस PDF कोर्स संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिएगा। साथ ही सभी Current Affairs paid subscription users के लिए एक ज़रूरी सूचना है। देखिए, आप सभी के मोबाइल में ही PDF डाउनलोड करने का फीचर इनेबल कर दिया गया है। हर PDF के आगे एक डाउनलोड का बटन है, उस पर यदि आप क्लिक करोगे तो आपके इंटरनल स्टोरेज में PDF डाउनलोड हो जाएगी। ठीक है, अब ये फीचर आपका मोबाइल में इनेबल कर दिया गया है और जो वेब एक्सेस करते हैं वहाँ पर आप पढ़ सकते हैं और डाउनलोड का ऑप्शन जल्दी वेब एक्सेस के दौरान भी आपको मिल जाएगा। थोड़ा टाइम लगेगा पर यहाँ पर भी ये फीचर आ जाएगा। ठीक है, फिलहाल आप Current Affairs Funda ऐप को यूज़ करो, वहाँ से अपना PDF डाउनलोड करो। चलिए आज के क्वेश्चन देख लेते हैं। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। Indian green revolution started from, भारतीय हरित क्रांति की शुरुआत कहाँ से हुई थी? ऑप्शन है कानपुर, लखनऊ, पंतनगर या फिर जालंधर। जल्दी से आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे। इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन कर लीजिए। डेली आपको स्टैटिक और Current Affairs के क्वेश्चन वहाँ पर मिल जाते हैं। Current Affairs Funda नाम से हमारा चैनल है। Sanjay Agarwal has been appointed as the managing director and CEO of which bank? Sanjay Agarwal को किस बैंक के प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक। आपको जानना चाहिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने संजय अग्रवाल को एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ के तौर पर रीअपॉइंट करने की मंजूरी दे दी है। साथ ही उत्तम टिबरेवाल ये एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के होल टाइम डायरेक्टर रहेंगे। आपको जानना चाहिए जो रीअपॉइंटमेंट की गई है अगले तीन साल तक की गई है, यानी कि 2026 तक।
संजय अग्रवाल की अगर हम बात करें तो सबसे पहले मैनेजिंग डायरेक्टर थे एयू फाइनेंशियर्स के, 14 फरवरी 2008 को अपॉइंट किए गए थे। उसके बाद फिर ये कंपनी स्मॉल फाइनेंस बैंक में ट्रांसफॉर्म हो गई 19 अप्रैल 2017 को, और तभी ये इस बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ भी बने थे। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक की बात करें, हेडक्वार्टर्स जयपुर राजस्थान में है। इसकी टैगलाइन है चलो आगे बढ़ें। When was the World Chagas Disease Day first celebrated on April 14? विश्व चगास रोग दिवस पहली बार 14 अप्रैल को कब मनाया गया था? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है 2020, 2020। देखिए आपको जानना चाहिए जो वर्ल्ड चागास डिजीज डे है ये हर साल 14 अप्रैल को ऑब्जर्व किया जाता है। एक व्यक्ति रहे कार्लोस रेपेरो जस्टिनियानो चागास, तो उन्हीं के नाम पर ये डे बनाया गया है। ये एक ब्राज़ीलियन डॉक्टर थे जिन्होंने इस डिजीज़ का पहला केस डायग्नोज किया था 14 अप्रैल 1909 को। आपको बता दें 2023 में इसका थीम है time to integrate Chagas disease into primary health care. साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए वर्ल्ड चागास डिजीज़ डे सबसे पहला साल 2020 में ऑब्जर्व किया गया था। अगर हम इस डिजीज़ की बात करें, इसे साइलेंट और साइलेंस्ड डिजीज़ भी कहते हैं। ये एक पैरासाइट जिसका नाम है ट्राइपानोसोमा क्रूजी, इसके कारण ट्रांसमिट होता है एनिमल्स में या फिर लोगों में। किसके द्वारा? इंसेक्ट वेक्टर्स के द्वारा। और ये केवल अमेरिकाज में ही है ये डिजीज़, खास करके जो लैटिन अमेरिका है इसके रूरल एरियाज़ में। तो इसमें माइल्ड फीवर भी हो जाता है और स्वेलिंग भी हो जाती है, लेकिन अगर अनट्रीटेड रहा, इसका इलाज ना किया गया तो हार्ट फेलियर की भी केस इसमें देखने के लिए मिलते हैं। What is the status accorded to SECI by the government of India? Bharat सरकार द्वारा SECI को निम्न में से क्या दर्जा प्राप्त हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है मिनी रत्न कैटेगरी 1। देखिए solar energy corporation of India limited SECI, इसको mini Ratna category 1 central public sector enterprise का स्टेटस दिया गया है। आपको बता दें 2011 में इसे इनकॉर्पोरेट किया गया था और ये प्राइमरी इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है ministry of new and renewable energy government of India के तहत, जो हमारे देश में रिन्यूएबल एनर्जी स्कीम्स प्रोजेक्ट्स इनको इम्प्लीमेंट करने के लिए ये रिस्पॉन्सिबल एजेंसी इनकी इम्प्लीमेंटेशन को देखती है। और हाईएस्ट क्रेडिट रेटिंग भी है, ICRA द्वारा इसको ट्रिपल ए रेटिंग दी गई है। इसके मैनेजिंग डायरेक्टर सुमन शर्मा हैं। Which city is hosting the SCO Millets Food Festival organized by the Ministry of Tourism, Government of India? Bharat सरकार के पर्यटन मंत्रालय द्वारा आयोजित SCO millets food festival की मेजबानी कौन सा शहर कर रहा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा मुंबई।
देखिए, आपको जाना चाहिए Ministry of Tourism, Government of India, ये 13 से 19 अप्रैल 2023 के बीच मुंबई में ताजमहल पैलेस में SCO millets food festival को ऑर्गेनाइज कर रहा है, जहां पर SCO member countries Kazakhstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Russia से शेफ आए हुए हैं और अपने क्विजीन को जो है बना रहे हैं, सर्व कर रहे हैं गेस्ट के लिए। तो जो ताजमहल पैलेस है ये इस एससीओ मिलेट फूड फेस्टिवल को होस्ट कर रहा है। किस लिए? क्योंकि हम 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स मना रहे हैं। संघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, आप सभी जानते हैं कि इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी स्थापना 15 जून 2001 को संघाई में हुई थी। 8 मेंबर स्टेट्स हैं China, India, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Pakistan, Tajikistan and Uzbekistan. 4 observer states भी हैं और 14 डायलॉग पार्टनर्स हैं। आप सभी जानते हैं 2023 के लिए भारत के पास एससीओ की प्रेसिडेंसी है और मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने कई सारे इवेंट्स यहाँ पर संपन्न किए। 9 से 11 फरवरी के बीच में एससीओ टूरिज्म मार्ट भी किया गया, SCO expert level tourism working group meeting भी की गई, एससीओ टूरिज्म मिनिस्टर्स मीटिंग भी की गई काशी वाराणसी में 13 से 18 मार्च 2023 के बीच में। Where did the Indian Air Force contingent depart for to participate in exercise Orion? अभ्यास ओरियन में भाग लेने के लिए भारतीय वायुसेना किस देश के लिए रवाना हुई? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा फ्रांस। आपको जानना चाहिए इंडियन एयरफोर्स कंटिंजेंट यानी एयर इंडियन एयरफोर्स का जो दल है ये फ्रांस के लिए रवाना हो गया है, क्योंकि फ्रांस में जो Mont de Marsan air force base है French air and space force का, ये एक्सरसाइज ओरियन का आयोजन कर रहा है। तो यहाँ पर भारतीय जो वायुसेना है ये भी पार्टिसिपेट कर रही है। 17 अप्रैल से 5 मई 2030 तक ये एक्सरसाइज चलेगी और भारत की ओर से 4 राफेल, 2 सी सेवनटीन और 2 I L seven eight aircraft participate कर रहे हैं और 165 एयर वॉरियर्स भी इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। आपको बता दें जो राफेल एयरक्राफ्ट है इसका ये फर्स्ट ओवरसीज एक्सरसाइज है जिसमें पार्टिसिपेट कर रहा है। अच्छा, इंडियन एयरफोर्स और फ्रेंच एयरफोर्स के अलावा यहाँ पर Germany, Greece, Italy, Netherlands, United Kingdom, Spain, US, इनकी एयरफोर्सेस भी पार्टिसिपेट कर रही हैं। Prime Minister Narendra Modi flagged off Rajasthan first Vande Bharat Express train between which two railway stations? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजस्थान की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को किन दो Railway स्टेशनों के बीच हरी झंडी दिखाई है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है जयपुर एंड दिल्ली कैंट। देखिए, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हाल ही में राजस्थान की फर्स्ट वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को हरी झंडी दिखाई है। तो जब हरी झंडी दिखाई उस वक्त ये ट्रेन जयपुर से दिल्ली कैंट Railway स्टेशन के बीच चलाई गई। ठीक है। अच्छा, इसका जो रूट है इसको विस्तार किया जाएगा। ये इसका जो मेन रूट है ये अजमेर से दिल्ली कैंट तक रहेगा और इसके स्टॉप्स कहाँ कहाँ रहेंगे? जयपुर, अलवर और गुड़गांव। ठीक है, ऐसे रहता है ना रूट, गुड़गांव फिर अलवर फिर जयपुर फिर अजमेर, अजमेर लास्ट स्टेशन इसका रहने वाला है।
तो जो टूरिस्ट साइट्स हैं उनको कनेक्ट करेगा ये, जैसे पुष दिल्ली से पुष्कर को, अजमेर शरीफ दरगाह को। आपको बता दें दिल्ली कैंट से अजमेर की जो डिस्टेंस है वो पाँच घंटे पंद्रह मिनट में पूरी हो जाएगी, जबकि जो सेम रूट है ये अगर हम जो फास्टेस्ट ट्रेन है हमारी शताब्दी एक्सप्रेस उससे करें तो छः घंटे पंद्रह मिनट लगते हैं। आपको बता दें जो ये अजमेर दिल्ली कैंट वंदे भारत एक्सप्रेस है ये high rise overhead electric territory पर वर्ल्ड की first semi high speed passenger train है। इससे पहले हमने ये देखा था कि आठ अप्रैल को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने चेन्नई में चेन्नई कोयम्बटूर वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई और उससे पहले तेलंगाना में सिकंदराबाद तिरुपति वंदे भारत एक्सप्रेस को भी हरी झंडी दिखाई थी same day. What is the name of India's first semi high speed regional rail services? Bharat की पहली सेमी हाई स्पीड क्षेत्रीय रेल सेवाओं का नाम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन बी है रैपिडेक्स। देखिए इंडिया की जो first semi high speed regional rail services हैं इनका नामकरण किया गया है national capital regional transport corporation NCRTC द्वारा और इनको नाम दिया गया है रैपिडेक्स। जैसे मेट्रो बोलते हैं ना हम रेल को, इसी तरह से रैपिडेक्स। तो ये जो ट्रेन्स हैं ये regional rapid transit system RRTS corridors पर चलेंगी। जो ये नेशनल कैपिटल रीजन है हमारा एनसीआर, तो यहाँ पर जो महत्वपूर्ण अर्बन नोड्स हैं, पॉइंट्स हैं, इनको कनेक्ट करेगी ये। तो जो एनसीआरटीसी है एक जॉइंट वेंचर कंपनी है, किसके द्वारा बनाई गई है? यूनियन गवर्नमेंट और दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश की राज्य सरकारों के द्वारा। सोलर पैनल भी लगाए जा रहे हैं स्टेशंस पर। आपको बता दें जो पहली सर्विस रहेगी दिल्ली गाजियाबाद मेरठ आरआरटीएस कॉरिडोर रहेगा और दिल्ली से जो मेरठ की दूरी है वो काफ़ी कम हो जाएगी। Which state's chief minister has the highest assets totaling rupees five five hundred ten crore according to the Association for Democratic Reforms ADR? Association for Democratic Reforms ADR के अनुसार किस राज्य के मुख्यमंत्री के पास सबसे अधिक 510 करोड़ रुपए की संपत्ति है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन डी है आंध्र प्रदेश। देखिए हाल ही में जो एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स है एडीआर, इन्होंने एक रिपोर्ट जारी की है जो पोल एफिडेविट्स हैं उनके हिसाब से, ठीक है। तो इसमें बताया गया है कि जो 30 इनक्यूमेंट चीफ मिनिस्टर्स हैं उनमें से उनतीस करोड़पति हैं और इनमें सबसे ज़्यादा संपत्ति है आंध्र प्रदेश के जो सीएम है जगन मोहन रेड्डी के पास 510 करोड़ रुपए की संपत्ति है। सबसे कम किसके पास है? वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी के पास 15 लाख रुपए मात्र। आपको बता दें एडीआर एंड इलेक्शन वॉच ये जो पोल एफिडेविट्स होते हैं ना, उनको एनालाइज किया इन्होंने 30 current chief ministers of states and union territories. तो इसमें 28 राज्यों के चीफ मिनिस्टर हैं और दिल्ली और पुडुचेरी के चीफ मिनिस्टर शामिल किए गए हैं। जम्मू एंड कश्मीर में तो नहीं है चीफ मिनिस्टर, इसलिए वो शामिल नहीं है। तो इन थर्टी सी एम्स को जो एनालाइज किया गया उनमें से जो 29 है ये करोड़पति हैं और इनकी एवरेज एसेट ये तैंतीस दशमलव नौ छः करोड़ रुपये है हर एक सीएम के लिए। आउट ऑफ थर्टी सी एम्स जो तेरह हैं उन्होंने अपने एफिडेविट में सीरियस क्रिमिनल केसेस भी डिक्लेयर किए हुए हैं, जिनमें कि murder, attempt to murder, kidnapping and criminal intimidation के चार्जेस भी हैं। टॉप थ्री चीफ मिनिस्टर्स की अगर हम बात करें एसेट्स के मामले में तो पहले नंबर पर जैसे आपको बताया आंध्र प्रदेश के जगन मोहन रेड्डी हैं पाँच सौ दस करोड़ रुपये। दूसरे नंबर पर अरुणाचल प्रदेश के पेमा खांडू हैं एक सौ तिरसठ करोड़ रुपए से ज़्यादा की संपत्ति। उड़ीसा के नवीन पटनायक भी हैं इसमें तिरसठ करोड़ रुपए के साथ। अगर हम तीन सीएम की बात करें जिनके पास लोवेस्ट एसेट्स हैं तो वेस्ट बंगाल की ममता बनर्जी पंद्रह लाख, केरल के पिनराई विजयन एक करोड़ और हरियाणा के मनोहर लाल खट्टर एक करोड़। बिहार के जो चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार और दिल्ली के जो हैं अरविंद केजरीवाल, इनके पास जो एसेट्स हैं ये तीन करोड़ रुपए के हैं। Which bank has introduced an EMI facility for UPI payments made by scanning a QR code? किस बैंक ने क्यूआर कोड को स्कैन करके किए गए यूपीआई भुगतान के लिए ईएमआई सुविधा शुरू की है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है आईसीआईसीआई बैंक। देखिए आईसीआईसीआई बैंक ने अनाउंस किया है कि ये ईएमआई फैसिलिटी इंट्रोड्यूस कर रही है यूपीआई पेमेंट्स के लिए जो क्यूआर कोड को स्कैनिंग करके किए गए हैं। जो यूपीआई पेमेंट्स क्यूआर कोड को स्कैनिंग करके किए गए हैं उनके लिए ईएमआई फैसिलिटी अनाउंस कर रही है। तो यहाँ पर कस्टमर्स जो कि पे लेटर फैसिलिटी के एलिजिबल हैं वो इस ईएमआई फैसिलिटी को अवेल कर सकते हैं बैंक्स की buy now pay later option को चूज़ करके। तो आईसीआईसीआई बैंक के कस्टमर्स ट्रांजैक्शन अमाउंट जो कि दस हज़ार से ज़्यादा है उसको इजी इंस्टॉलमेंट्स में पे कर सकते हैं, तीन, छः या नौ मंथ की जो है इंस्टॉलमेंट पीरियड में। By what percentage did the industrial output of the country rise on a year on year basis in February 2023? फरवरी 2023 में देश के औद्योगिक उत्पादन में वर्ष दर वर्ष आधार पर कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है 5.6 परसेंट। देखिए इंडस्ट्रियल आउटपुट जो है कंट्री का फरवरी 2023 में अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देखें तो 5.6 परसेंट बढ़ा है, ऐसा बताया गया है मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स द्वारा जारी किए गए डेटा में। और जो हमारा इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है ये भी एक्सपेंड हुआ है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का जो आउटपुट है ये 5.3 परसेंट इंक्रीज हुआ फरवरी में। माइनिंग आउटपुट भी 4.6 परसेंट इंक्रीज हुआ। पावर जनरेशन 6.2 परसेंट इंक्रीज हुआ है। जो हमारा ये इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है ये 1.2 परसेंट इंक्रीज हुआ फरवरी लास्ट ईयर में।
पिछले साल 1.2% से ग्रो हुआ था, ठीक है, और इस बार कितना हुआ? 5.6%। अच्छा, अगर हम फरवरी 2023 के बारे में बात करें, आईआईपी विद बेस 2011-12, ये इसका स्कोर है 138.7। आपको बता दें जनवरी, इस साल जनवरी में जो आईआईपी ग्रोथ थी 5.5% थी। Which state government has launched a program named A help, यानी कि accredited agent for health and extension of livestock production. किस राज्य सरकार ने ए हेल्प नाम से एक कार्यक्रम शुरू किया है? सही आंसर ऑप्शन सी उत्तराखंड है। देखिए चीफ मिनिस्टर जो है उत्तराखंड के पुष्कर सिंह धामी, इन्होंने ए हेल्प यानी कि accredited agent for health and extension of livestock production इस प्रोग्राम को राज्य में लॉन्च किया है। तो इस प्रोग्राम के तहत जो ट्रेंड ऐसे लोग हैं, ए हेल्प जिन्हें बोला गया है, है ना, तो इनका कंट्रीब्यूशन लिया जाएगा इन्फेक्शियस डिजीज़ जो होती है एनिमल्स की, उनको प्रिवेंट करने के लिए, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन के लिए अंडर राष्ट्रीय गोकुल मिशन और एनिमल्स टैगिंग के लिए। Which organization has signed an agreement with 49 universities to inspire youth towards water conservation and river rejuvenation? जल संरक्षण और नदी पुनर्जीवन के प्रति युवाओं को प्रेरित करने के लिए किस संगठन ने उनचास विश्वविद्यालयों के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है national mission for clean Ganga. देखिए national mission for clean Ganga, इसने एक एग्रीमेंट साइन किया है 49 यूनिवर्सिटीज़ के साथ, जिसके तहत जो यूथ हैं उनको इंस्पायर किया जाएगा वाटर कंजर्वेशन और रिवर रिजुनेशन के लिए। तो इस एमओयू का मकसद है जो स्टूडेंट कम्युनिटी है, ठीक है, उनको आगे रखना, एक मास मूवमेंट क्रिएट करना सस्टेनेबल इकोसिस्टम ऑफ रिवर्स के लिए। जल शक्ति मिनिस्टर गजेंद्र सिंह शेखावत है, आप सभी जानते हैं। National Museum of Natural History New Delhi and which other museum have signed an MOU to work for environment conservation and environment education. राष्ट्रीय प्राकृतिक इतिहास संग्रहालय नई दिल्ली और किस संग्रहालय ने पर्यावरण संरक्षण और पर्यावरण शिक्षा के लिए काम करने के लिए एक समझौते के पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर ऑप्शन डी है स्टेट म्यूजियम लखनऊ। देखिए National Museum of Natural History New Delhi और स्टेट म्यूजियम लखनऊ, इन्होंने एक एमओयू साइन किया है जिसके तहत ये दोनों ही मिलकर काम करेंगे इन्वायरमेंट कंजर्वेशन और इन्वायरमेंट एजुकेशन से संबंधित। इस एमओयू के तहत मल्टी डायमेंशनल एफर्ट्स दोनों एजेंसीज के द्वारा किए जाएंगे ताकि जो स्कूल्स हैं, कॉलेज स्टूडेंट्स हैं, उनमें अवेयरनेस लाई जा सके इन्वायरमेंट कंजर्वेशन को लेकर। National Museum of Natural History के डायरेक्टर नाज रिजवी हैं। Which organization conducts the, the National Grassroots Innovation and Outstanding Traditional Knowledge Awards? कौन सा संगठन राष्ट्रीय ग्रासरूट नवाचार और उत्कृष्ट पारंपरिक ज्ञान पुरस्कार आयोजित करता है? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन।
देखिए, president of India Shrimati Draupadi Murmu, इन्होंने हाल ही में eleventh biennial national grass roots innovation and outstanding traditional knowledge awards ये प्रेजेंट किए हैं। किसके द्वारा दिए जाते हैं? नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन एनआईएफ के द्वारा। कहाँ पर दिए गए? राष्ट्रपति भवन कल्चरल सेंटर में। साथ ही राष्ट्रपति ने festival of innovation and entrepreneurship 2023 को भी इनोग्रेट किया है। फाइन जिसे बोलते हैं। तो ये जो फाइन है ये एक एफर्ट है किस लिए? To promote science, technology and innovation, ठीक है, इन तीनों चीज़ों को प्रमोट करने के लिए। साथ ही लोगों में जो सिटीजन्स हैं हमारे देश के, उनमें एंटरप्रेन्योरशिप की भावना पैदा करने के लिए। नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन की बात करें, इसे मार्च साल 2000 में सेटअप किया गया था और department of science and technology government of India के तहत ही आता है। Which institution is partnering with the Indian Navy to develop secure maritime communications using quantum technology? Quantum प्रौद्योगिकी का उपयोग करके सुरक्षित समुद्री संचार विकसित करने के लिए कौन सा संस्थान भारतीय नौसेना के साथ साझेदारी कर रहा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है रमन रिसर्च इंस्टीट्यूशन आरआरआई। देखिए, क्वांटम टेक्नोलॉजीज को जल्द ही मैरीटाइम कम्युनिकेशंस को सिक्योर करने के लिए यूज़ किया जाएगा। इस तरह के एफर्ट्स किए जा रहे हैं रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट और इंडियन नेवी के द्वारा। रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट की अगर हम बात करें तो ये एक ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट है, department of science and technology के तहत बेंगलुरु कर्नाटक में स्थित है। इसने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है weapons and electronic systems engineering establishment Indian navy के साथ, पाँच साल के लिए एग्रीमेंट है। तो इसके तहत जो रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट है, इसका जो quantum information and computing lab है, तो इसके तहत कुछ एफर्ट्स किए जाएंगे ताकि जो maritime communication system Indian navy का उसको सिक्योर किया जा सके। April 13, 2023 mark which anniversary of the Jallianwala Bagh massacre? तेरह अप्रैल 2023 को जलियांवाला बाग नरसंहार की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है एक सौ चार, वन हंड्रेड फोर्थ। देखिए, तेरह अप्रैल 2023 को एक सौ चारवीं एनिवर्सरी जो है ऑब्जर्व की गई जलियांवाला बाग मैसेकर की। ये स्पेलिंग याद रखना, मैसेकर कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। सिंपल है, इसको दो शब्दों में तोड़ दीजिए, मास प्लस एकड़। इतने एकड़ ज़मीन ही होता है ना, एकड़ अलग रख लीजिए और मास अलग रख लीजिए। आप सभी जानते हैं ये जो मैसेकर हुआ था ये तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था अमृतसर पंजाब में। एक्चुअली हुआ क्या था ना, हुआ ये तो तेरह अप्रैल को हुआ था, लेकिन इससे पहले दो घटनाएं ऐसी हुई थी जिनके कारण ये हुआ।
नौ अप्रैल को ऐसा हुआ कि ये जो डॉक्टर सत्यपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू, इनको गिरफ्तार कर लिया गया था, है ना, ये नेशनलिस्ट रहे। तो इसी विरोध में दस अप्रैल को वायलेंस हुआ। तो वायलेंस हुआ, उसके बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जनरल रेजिनाल्ड डायर, जो आप देख रहे हैं, इनको कहा कि शांति बनी रहे, किसी तरह की कोई घटना ना रहे। तो जो ये जनरल रेजिनाल्ड डायर हैं, इन्होंने एक फतवा जारी करा कि कोई भी अपने घर से निकलेगा बिना पास के, इकट्ठा कोई नहीं होगा कहीं पर भी। अब लोगों के पास इतनी जानकारी गई नहीं। अब तेरह तारीख को बैसाखी थी, लोग अपना मनाने के लिए पार्क में इकट्ठा हुए। वहीं पर ही कुछ जो लीडर थे, रिवोल्यूशनरी लीडर, उन्होंने भी अपनी बैठकें की। तो वहाँ पर इन्होंने दो तीन रेजोल्यूशन भी पास किए, जिसमें जिसमें इस चीज़ को विरोध किया गया कि ये जो वायलेंस हुआ दस अप्रैल को, उसको कंडेम किया, रोलेट एक्ट को कंडेम किया। तो उसी वक्त जनरल रेजिनाल्ड डायर, इन्होंने अपने सिपाही को भेज दिया, अपने आप भी पहुंच गए और वहाँ पर गोलियां चला दी बिना कुछ देखे सुने कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। कई लोग इसमें मारे गए। तो तीन सौ उनासी से लेकर एक हज़ार लोगों के बीच में यहाँ पर कैजुअलिटीज़ हुई है। कैजुअलिटीज़ मतलब जिन लोगों की डेथ हो गई थी और बारह से ज़्यादा इंजर्ड हो गए थे। इसके विरोध में रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि भी जो है वापस कर दी थी, उन्नीस सौ पंद्रह महीने मिली थी। और गांधी ने भी अपने कैसर हिंद का जो टाइटल है वो गिव अप कर दिया था। एक्चुअली ये महत्वपूर्ण है ये चीज़ें, ये रविन्द्रनाथ टैगोर गांधी से संबंधित, क्योंकि ये जनरल नॉलेज में पूछ ली जाती है, चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो आपका, क्योंकि ये एक ऐसी जानकारी है जो आपको मालूम होनी चाहिए। अच्छा, जो ये जनरल रेजिनाल्ड डायर है, कोई सज़ा नहीं इनको मिली, केवल कंडेम कर दिया गया। उसके बाद एक हंटर कमेटी भी बनी थी। हंटर कमेटी ने अपनी रिपोर्ट सौंपी और इनका जो एक्शन है ये कंडेम किया गया। और इवन आप ये देखिए, एक न्यूज़पेपर होता था द मॉर्निंग पोस्ट, शायद यही नाम है, the morning post. The morning post में कई लोगों ने फंड भी दिया, मतलब इस न्यूज़पेपर ने स्टार्ट कराया था ये फंड। कई लोगों ने फंड भी किया कि जो ये जनरल डायर हैं, इनको फंड दिया जा सके, नौकरी चली गई है इनकी। हालांकि इनको पेंशन मिलती रही पूरी ज़िंदगी, अपनी जो पेंशन थी इनकी आर्मी की वो मिलती रही, ठीक है। तो फंड इकट्ठा किया गया। रुडयार्ड किपलिंग का नाम आपने सुना होगा, जंगल बुक के राइटर जो हैं, इवन उन्होंने भी इसमें फंड दिया था। उन्होंने तो ये भी कहा था कि जनरल डायर ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने भारत को बचाया, the man who saved India. Udham Singh जो हमारे रेवोल्यूशनरी लीडर रहे, उन्होंने हत्या कर दी थी, मतलब मार दिया था किसको, वो दूसरे डायर थे, वो माइकल ओ डायर थे। वो भी जो पंजाब में वायलेंस हुआ था उसमें उनका हाथ था, ठीक है, माइकल ओ डायर, उन्होंने उस डायर को मारा था, जबकि ये वाला डायर तो लास्ट तक जिंदा ही रहा।
अंबेडकर जयंती और Bhim Jayanti celebrated on which date? Ambedkar Jayanti या भीम जयंती किस तिथि को मनाई जाती है? सही आंसर ऑप्शन बी है फोर्टीन अप्रैल। एक और महत्वपूर्ण क्वेश्चन मैं आपके लिए लाया हूँ, पूरी डिटेल जानिएगा। इसमें कई ऐसे पॉइंट्स हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। देखिए मैं आपको बताऊंगा कैसे। अंबेडकर जयंती या भीम जयंती चौदह अप्रैल को मनाई जाती है। आपको बता दें बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर चौदह अप्रैल अट्ठारह सौ इक्यानवे को इनका जन्म हुआ था महू मध्य प्रदेश में। एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है, कब इनका जन्म हुआ था, कहाँ हुआ था? महू मध्य प्रदेश में, ठीक है। और अपने पेरेंट्स के ही फोर्टीन्थ एंड लास्ट चाइल्ड थे। भारत रत्न दिया गया था इन्हें मरणोपरांत उन्नीस सौ नब्बे में। एक क्वेश्चन ये बनता है यहाँ से। अच्छा, इन्होंने अपनी एम ए और पी एच डी की डिग्री कोलंबिया यूनिवर्सिटी से प्राप्त की थी, ठीक है। अच्छा, इन्होंने अब अपना एक एस्से लिखा था caste in India their mechanism genesis and development. एक क्वेश्चन ये हो गया। एक इन्होंने थीसिस लिखी national dividend for India a historic and analytical study, जो कि आठ साल बाद पब्लिश की गई इस टाइटल से, evolution of provincial finance in British India. एक क्वेश्चन आपका ये बनता है। उन्नीस सौ इक्कीस में इन्होंने थीसिस लिखी provincial decentralisation of imperial finance in British India, ठीक है। फिर इन्हें एमएससी डिग्री मिल गई लंदन यूनिवर्सिटी से। उसके बाद ये बॉन यूनिवर्सिटी जर्मनी चले गए। वहाँ पर इन्होंने थीसिस सबमिट करी problem of rupee its origin and solution. महत्वपूर्ण क्वेश्चन, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, इवन बैंक एग्जाम में भी ये पूछा गया है। उसके बाद इन्हें डीएससी की डिग्री मिल गई। बहिष्कृत भारत ये न्यूज़पेपर स्टार्ट किया गया इनके द्वारा तीन अप्रैल उन्नीस सौ सत्ताईस को, जो डिप्रेस्ड क्लास है उनके लिए, है ना, उनके साथ जो समस्या है। एक क्वेश्चन ये हो गया। तेरह अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतीस को येवला नासिक डिस्ट्रिक्ट में डिप्रेस्ड क्लासेस की कॉन्फ्रेंस हुई। वहाँ पर इन्होंने अनाउंस किया कि I was born in Hinduism but I will not die as a Hindu. और जो हुआ भी ऐसा ही था, ठीक है, हिंदू पैदा हुए थे लेकिन डेथ हुई तो हिंदू नहीं थे। उन्नीस सौ छत्तीस में इन्होंने बॉम्बे प्रेसिडेंसी महार कॉन्फ्रेंस को भी एड्रेस किया और हिंदुइज्म को छोड़ने की जो है वकालत की। अगस्त पंद्रह उन्नीस सौ छत्तीस को इन्होंने इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी बनाई। एक और महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ से बनता है। उन्नीस सौ बयालीस को इन्हें executive council of the governor general of India appoint किया गया एज अ लेबर मेंबर। ये स्टेट पीसीएस आईएएस एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होता है। उन्नीस सौ छियालीस में इन्हें कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में इलेक्ट हुए ये बंगाल से। एक और महत्वपूर्ण क्वेश्चन पीसीएस टाइप एग्जाम्स के लिए। सेम टाइम इन्होंने एक बुक भी लिखी हूवर शूद्रास, इस सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है हूवर शूद्रास। इंडिपेंडेंस के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में ये minister of law and justice बनाए गए नेहरू की जो कैबिनेट थी उसमें। हालांकि बाद में इस्तीफा दे दिया था क्योंकि इनके विचार नहीं मिलते थे नेहरू से, मतलब कुछ पॉइंट पर, ऐसा नहीं कि बिल्कुल ही अपोजिट थे। उन्नीस सौ पचपन में इन्होंने एक बुक लिखी थॉट्स ऑन लिंग्विस्टिक स्टेट्स। अच्छा, जो अंबेडकर थे, इनको बोधिसत्व का टाइटल भी दिया गया था बुद्धिस्ट मॉन्क्स के द्वारा जागतिक बुद्धिज्म काउंसिल में, जो काठमांडू नेपाल में हुई थी। आपको बता दें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के फॉर्मेशन में इनका सिग्निफिकेंट रोल रहा है, ठीक है, और इन्हीं के द्वारा ये कंसेप्ट प्रेजेंट किया गया था बाबा साहब के द्वारा हिल्टन यंग कमीशन के लिए। इनकी, इनका जो निधन हुआ ये 6 दिसंबर 1956 को हुआ था। ये भी पूछा जाता है किस साल इनकी जो है डेथ हुई थी। और उससे पहले इन्होंने बुद्धा एंड हिज धम्मा सबसे महत्वपूर्ण, ये भी पूछा जाता है किसके द्वारा लिखा गया है, इसको इन्होंने तब अपना फाइनल किया था। जो अंबेडकर की जी की जो डेथ एनिवर्सरी है इसको महापरिनिर्वाण दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब दो स्थान देख लीजिए, एक तो है दीक्षा भूमि, ठीक है, ये नागपुर सिटी महाराष्ट्र में है। यहाँ पर डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने बुद्धिज्म को एम्ब्रेस किया था 14 अक्टूबर 1956 को। एक, एक है चैत्य भूमि, ये भी आपका दादर मुंबई महाराष्ट्र में है, ये क्रिमेशन प्लेस है बी आर अंबेडकर का, ठीक है। तो ये सभी पॉइंट्स याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। Chief arti chief architect of Indian constitution कहते हैं डॉक्टर बी आर अंबेडकर को, first law minister. Previous assignment questions के आंसर हम देखेंगे। When is National Safe Motherhood Day celebrated? 11 April. Who won the title of the Orleans Masters Super 300 tournament in women's category? Carolina Marin, Spain से है। Which regulatory body recently announced the creation of the Corporate Debt Market Development Fund, SEBI? Which fintech firm has raised an additional 100 million US dollar from General Atlantic and other investors as part of its ongoing 1 billion US dollar fundraise to expand into the lucrative lending space? Answer is PhonePe. आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, इसी तरह से पार्टिसिपेट करते रहिए। फ्रेंड्स, आपका पार्टिसिपेशन बहुत कम है, केवल 9-10 एस्पिरेंट ही डेली आंसर करते हैं, केवल उन्हीं को सीखना है क्या, आप लोगों ने नहीं सीखना, तो पार्टिसिपेट कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में। बार बार मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ। In March 2023, the WHO declared which two countries as malaria free. Which edition of India UK Home Affairs Dialogue was held recently in New Delhi? In which state was the new bagworm moth species Copelophys keralensis found? Sheikh Khalid bin Mohammed bin Zayed was recently named the Crown Prince of which country? Article 32 of the Indian Constitution has been described as the heart and soul of the Indian Constitution by which person? तो ये फिफ्थ क्वेश्चन भी महत्वपूर्ण है, सभी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, आंसर कीजिएगा इन सभी क्वेश्चंस का। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट भी जैसा हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.